इसले वीडियो में हमने जो आसे collection.sort देखा था जिससे कि हम लोग sorting करते थे अरे लिस्ट में ठीक है तो array.sort अगर हम लोग use करते हैं तो जो आसे sending order में जो आसे sort करता है और यहाँ पर जो आसे अगला method हम लोग use करेंगे collection.sort का ती यूज करेंगे collection.reverse sort ठीक है reverse order में हम लोग जो आसो sorting कर सकते हैं हमने जो पिछले वाले जो वीडियो बनाई थी पिछले वाले एक्जामपन हम लोग उसी मेडिट कर लेते हैं तो कुछ नहीं करना है यहाँ पर हमने जो collection.sort लिखा था उसी में हम add कर देते हैं collections collections.reverse order आपको method यूज करना हो और value क्या करेगा reverse order में print कर देगा तब ही string का किया और ऐसे ही हम लोग क्या करेंगे आइंटीजर वाले में change कर देगे और object collections.reverse order हम लोग reverse order method को call कर लिए देखा करेगा कि data sending order में जो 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 जितने value है उसको sort कर देगा तो चलिए हम लोग run कराते हैं compile हो गिया और हम लोग run कराते हैं Java array list sorting देखें यहाँ पर before sorting इस order में मैंने जो इस ही set कर आया था उस order में और after sorting यहाँ पर देखें descending order में जो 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 बैल को print किया है, string type की value थी और यहाँ पर देखें हम लोग integer tab जो जो एज आड कर आया था और हमने पिछले वाली वीडियो में देखा था sending order यहाँ पर देखे sending order है सबसे maximum value सबसे उपर है सबसे first में first index पर और सबसे last index सबसे minimum value है ठीक है यह था sending order जहाँ पर कि हम लोग collection.reverse orders method को call करके value को descending कर सकते हैं array list में ठीक है ति यह था हम लोग का array list में sorting कैसे करते हैं एक और method है उसको हम लोग next वीडियो में देखेंगे तब तक लिए इतना है देखें next वीडियो